नमस्ते स्टूडेंट, आपका हमारे अमेजिंग से प्लेटफॉर्म sonu competition classes पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं अपनी जो मिसलिनियस एग्जांपल्स हैं वो भी Limit और डेरिवेटिव के बारे में। तो इससे पहले जो हमारा जो पूरा कॉन्सेप्ट था Limit और डेरिवेटिव कंप्लीट हो चुका है, जितने भी उसके बेसिक कॉन्सेप्ट थे वो सारे। आज हम क्या कर रहे हैं, अपनी मिसलिनियस एक्सरसाइज है उसको सोल्व कर रहे हैं। तो देखिएगा कि पहले हम थोड़े से इसके जो फॉर्मूले हैं वो रिवाइज कर लेते हैं और क्या करेंगे भाई, ठीक है ना, और देखते हैं आगे। फिर हम अपने एक्सरसाइज पे आते हैं, यहाँ पे क्वेश्चंस पे आते हैं। तो पहला जो है यहाँ पे देखिएगा कि आपके लिए, तो पहले तो अपने को देखिएगा कि क्या करने वाले हैं। पहले हम करने वाले हैं अपनी डेरिवेटिव की बेसिक डेफिनेशन जो दो थी वो। तो यहाँ से पहले हम रिकेप करेंगे बेसिक डेफिनेशन ऑफ किसकी, डेरिवेटिव की, ठीक है। तो ये अब आगे चलते हैं भाई। तो फर्स्ट जो डेफिनेशन थी वो अपने पास एफ ऑफ डैश थी, limit h tending to zero था, और क्या करते थे एफ ऑफ एक्स प्लस का एच करते थे और माइनस कर देते फंक्शन को, एच आ जाता नीचे। सेकंड क्या था, यदि अपने को यदि यहीं पे एक्स इक्वल टू कुछ पर्टिकुलर वैल्यू दे देते तो ये आ जाता ये, और यहाँ से आ जाता limit h tending to zero, और यहाँ से आ जाता एफ ऑफ ए प्लस का और माइनस का एफ ऑफ ए अपॉन में एच, ठीक है। इसके बाद में अपने पास देखिए दो रूल बहुत ही मेजर यूज होंगे। एक तो मल्टीपल रूल, देखिएगा मल्टीपल रूल, और क्या बोल सकते हैं इसको, प्रोडक्ट रूल, ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट रूल बोलते हैं इसको, ठीक है, प्रोडक्ट रूल, ठीक है। प्रोडक्ट रूल क्या होता है भाई, डी एक्स अपॉन में यदि यू और वी हैं तो पहले हम फर्स्ट वाले की सर्विस देते हैं भाई, जो हमें काम करने को बोला ना डेरिवेटिव, वो यू का करते हैं, ठीक है जी, और फिर प्लस करते हैं, और दूसरा क्या करते हैं, यू को बाहर करते हैं और वी का डेरिवेटिव करते हैं। यहाँ तक क्लियर आपको, यहाँ तक, ठीक है। इसके बाद में हम क्या करते हैं भाई, इसके बाद में हमारे पास एक आ जाता है कोसेंट फॉर्म। कोसेंट फॉर्म क्या आती है, you by we की फॉर्म आती है, ठीक है। वो कैसे है भाई कि ये है कि भाई आप क्या करोगे, v को बाहर करोगे, डी यू अपॉन में डी एक्स करोगे और माइनस करोगे, यहाँ से u को बाहर करोगे, v अपॉन में डी एक्स करोगे, नीचे क्या आने वाला है, v का होल स्क्वायर आने वाला। यहाँ तक क्लियर आपको, ठीक है। तो यहाँ तक अपने पास ये दो फॉर्मूलेज हैं, और इनमें देखिएगा कि जब भी हम फर्स्ट डेरिवेटिव फॉर्म लगाते हैं अपनी, तो यहाँ पे क्या काम में आने वाले, जो बेसिक्स है, जो अपने पास जो लिमिट्स हैं वो भी अपने पास देखिएगा कि काम आने वाली है कि Limit एच टेंडिंग टू क्या है, वो अपनी सुंदर सी लिमिट्स क्या है भाई, साइन एच अपॉन में एच की वैल्यू क्या आने वाली है वन, और दूसरी जो Limit है limit h tending to zero है वो वन माइनस का कोस एच अपॉन में एच, जिसकी Limit क्या होती है जीरो। और कुछ बेसिक से डेरिवेटिव्स जिन्हें हमें डायरेक्ट याद रखने हैं भाई, डी एक्स और वो क्या होते हैं कोस एक्स, उसका डेरिवेटिव क्या होता है माइनस का साइन एक्स होता है, और डी एक्स और कुछ क्या है भाई डी एक्स है किसका साइन एक्स, इसका डेरिवेटिव क्या होता है भाई कोस एक्स होता है, और यहाँ से डी एक्स है और यहाँ से टेन का डेरिवेटिव क्या होता है भाई ये प्रूफ कर चुके हैं हम, सेक स्क्वायर एक्स होता है। और आगे में देखिएगा कि डी एक्स, अब इनके जो वाइफ्स हैं वो कहाँ गई भाई, इनकी वाइफ भी है ना ये जोड़े में पेयर में, तो इस टेन की वाइफ तो क्या है भाई कोट है, वो क्या होता है उसका आता है कोट का क्या होता है भाई, कोट का होता है माइनस का कोस स्क्वायर एक्स। इसके बाद में देखिएगा ये, अब इसके बाद में दूसरे की वाइफ क्या है यहाँ पे, तो दूसरे की वाइफ को पकड़ो भाई, सेक एक्स है कोस की, और इसका डेरिवेटिव क्या होता है सेक एक्स, और आगे क्या लगा दो एक टेन लगाने की जरूरत है, यहाँ तक आ गया। और लास्ट वाला है वो है एक्स अपॉन में कोसेक, कोसेक एक्स, तो कोसेक एक्स का क्या होता है माइनस का, और इसमें देखिएगा कि इसी में जैसे कोस है उसका सेक एक्स आएगा और टेन का उल्टा क्या होता है भाई कोट, बस इतना ध्यान रखो। इनको याद करने की भी ट्रिक होती है भाई, यहाँ पे सेक स्क्वायर आता है, जैसे कोस है इसके नीचे सेक स्क्वायर आता है, ये ध्यान रखो। कोट का तो सेक का इसके पास वाला, इसके पास वाली क्या है कोसेक स्क्वायर है, फिर सेक का क्या होता है सेक एक्स टेन एक्स, और फिर कोसेक का आता है भाई कोस आ गया तो इसके साथ में इसका देखिए कोस को यानी सी से स्टार्ट करने वाले दो एलिमेंट देखो कोसेक और कोट, ये देखिए ठीक है। इस प्रकार से आप याद भी कर सकते हो। तो ये अपने पास देखिए बेसिक से फॉर्मूले हैं जो बहुत ही काम में आने वाले हैं। अब देखते हैं आगे, तो अब अपने पीछे में चलते हैं और पीछे में अपने एक्सरसाइज ये जो अपना मिसलेनियस का एग्जाम्पल है इसको सोल्व करते हैं। तो पहली जो क्वेश्चन है, पहला ही क्या बोला भाई, फर्स्ट प्रिंसिपल से सोल्व कर दो, ठीक है। फर्स्ट प्रिंसिपल से इसको सोल्व करना कर देंगे भाई। बोलो भाई कि फर्स्ट प्रिंसिपल क्या होता है भाई, बेसिक डेफिनेशन तो है ही अपनों ने अभी लिखी है भाई, ठीक है। या तो बेसिक डेफिनेशन ऑफ डेरिवेटिव बोल दो, कुछ भी बोल दो, या फर्स्ट प्रिंसिपल बोल दो, एक ही बात है, ठीक है। तो यहाँ से बेसिक डेफिनेशन तो हम जानते हैं कि भाई एफ ऑफ डैश क्या होता है, limit h tending to zero होगा, और इसको क्या बोलते हैं एफ ऑफ एक्स प्लस का एच, और यहाँ से क्या करते हैं एफ ऑफ एक्स नीचे एच, ठीक है। अब गवर्नमेंट ने जो फंक्शन दिया उसको अपने को क्या चेंज करने को बोला भाई, गवर्नमेंट ने कुछ आदेश दिए हैं अपने को यहाँ पे, यदि हमें राजस्थान में रहना है तो राजस्थान की गवर्नमेंट की कुछ पालना तो करनी पड़ेगी, कुछ नियम कायदे हैं भाई। यहाँ पे टू है और एक्स की जगह एक्स प्लस का एच है प्लस का थ्री है, नीचे कितना है भाई एक्स प्लस का एच है और यहाँ पे माइनस का टू है और यहाँ पे फंक्शन कितना है टू एक्स प्लस का थ्री है और एक्स माइनस का टू है, नीचे कितना है एच है। क्लियर है यहाँ पे फंडा। अब फंडा क्लियर है तो क्या करेंगे, अब इनको एलसीएम लेंगे और सोल्व करेंगे भाई। Limit h tending to zero है और यहाँ से पहले एलसीएम ले लो, एलसीएम लोगे तो x प्लस का h माइनस का टू है और यहाँ से क्या आएगा x माइनस का टू इसके साथ मल्टीपल में, तो h तो वैसे ये सभी में h तो ठीक है। पहले एलसीएम ले लो भाई, एलसीएम को सोल्व कर लो, ठीक है। यहाँ पे जाएगा कितना, पहले तो इसको अंदर मल्टीप्लाई करा लो, टू एक्स प्लस का टू एच और प्लस का थ्री। अब इसके साथ मल्टीपल में क्या आएगा एक्स माइनस का टू, यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ पे क्या आएगा टू एक्स और प्लस का थ्री, नीचे क्या इससे मल्टीप्लाई होने के लिए क्या आएगा टू एक्स और माइनस का ये ये यहाँ तक क्लियर है। तो यहाँ पे पहले इसके साथ तो एक्स माइनस टू होएगा, इसके साथ टू एक्स प्लस थ्री के साथ क्या होने वाला है x plus three minus two होने वाला है और नीचे जो अपने पास जो एच है वो है ये। अब इसको देखिए और आगे सोल्व करो, इसको देखिए कैसे सोल्व करना है अपने को। तो यहाँ से एफ ऑफ डेस है, यहाँ पे limit h tending to zero है और यहाँ से क्या आएगा टू एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे क्या आएगा माइनस का फोर एक्स है और आगे देखिएगा कि माइनस कितना है, माइनस का प्लस का टू एक्स एच है और आगे देखिएगा कि यहाँ पे क्या आएगा माइनस का फोर एच है और थ्री प्लस का थ्री एक्स है माइनस का सिक्स है। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी आई होप सबको। और आगे देखिएगा कि क्या करने वाले आगे है, यहाँ पे माइनस है भाई, पहले तो पहले अंदर सोल्व कर लो, अंदर सोल्व करोगे तो टू एक्स स्क्वायर है, ठीक है, फिर इसके साथ में टू एक्स एच भी है, फिर इसके साथ में माइनस का फोर एक्स भी है। यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है। तो देखिएगा आगे चलते हैं, आगे देखिएगा कि थ्री फिर क्या है थ्री एक्स भी है और प्लस का थ्री एच भी है और माइनस का टू भी है और नीचे क्या है आपका, नीचे है आपका x प्लस का h माइनस का टू है और देखिएगा कि x माइनस का टू और मल्टीपल में h है। अब देखिएगा कि क्या करने वाले हैं, एफ ऑफ डेस और limit h tending to zero है, ठीक है। अब देखिए जो जो पास में उसको पास में ले आओ, यानी टू एक्स स्क्वायर है माइनस का टू एक्स स्क्वायर इसको इधर ले आओ और यहाँ पे माइनस का फोर एक्स है तो प्लस का फोर एक्स है यहाँ पे भी, ठीक है, इसके बाद में देखिएगा कि टू एक्स है तो यहाँ पे प्लस का टू एक्स एच है तो यहाँ पे भी माइनस का टू एक्स एच है। और देखिएगा क्या यहाँ पे अपने पास देखिएगा कि यहाँ पे प्लस का थ्री एक्स है तो यहाँ पे माइनस का थ्री एक्स है। तो ये अपने पास ये वाली टर्म्स, ये वाली टर्म्स, ये वाली टर्म्स और अभी अपने पास थ्री एक्स वाली टर्म्स ख़त्म हो गई। और अपने पास देखिएगा कि क्या बचा है, यहाँ पे फोर एच बचा है एक तो, और यहाँ से माइनस का क्या बचा है, थ्री एच बचा है, और कांस्टेंट में देखिएगा कि माइनस का सिक्स बचा है और इधर आएंगे तो प्लस का टू हो जाएगा। अब देखिएगा कि ये कटा, ये कटा, ये कटा, ये कटा और ये कटा, ये कटा और यहाँ से भी ये कटा, और आपके सामने देखिएगा कि क्या बचेगा यहाँ पे अपने पास माइनस का टू। चलिए देखते हैं भाई यहाँ पे कितना बचेगा, एच बचा है और नीचे एच है डिवाइड में, तो ये तो नहीं होना चाहिए, एक बार रुकिएगा। माइनस का सिक्स तो आया ही नहीं यहाँ पे, ओ माइनस का सिक्स आएगा भाई, यहाँ से इसको मल्टीप्लाई कराओगे तो माइनस का सिक्स तो आएगा ना। और ये अपनों ने यहाँ पे एक मिस्टेक कर दी, यहाँ पे टू है बट यहाँ पे क्या आएगा, माइनस का सिक्स आएगा, और ये माइनस आते ही यहाँ पे क्या बचेगा भाई, ये टू नहीं बच के यहाँ पे बचेगा अपने लिए यहाँ से प्लस का सिक्स, और ये भी यहाँ से कटा। अब यहाँ से कटा तो ये देखिए माइनस का सेवन बचा है भाई, और नीचे क्या है, नीचे क्या है वो है जो लिख दो, एक्स प्लस का एच माइनस का टू है, और यहाँ से एक्स माइनस का टू ये है और ये एच है। ऊपर देखोगे तो आपके लिए ठीक है, अब देखिएगा कि यहाँ पे एफ ऑफ डैश एक्स और यहाँ से कितना बचेगा माइनस का सेवन एच, और यहाँ से एक्स है, यहाँ पे प्लस का एच माइनस का टू और एक्स माइनस का टू। क्लियर है यहाँ पे। अब यहाँ से जैसे आप डेरिवेटिव मारोगे, क्या Limit तो पुट करो यहाँ पे भाई, यहाँ से आप Limit है एच टेंडिंग टू जीरो है, यहाँ पे क्या है limit h tending to zero है। अब जैसे आप Limit पुट करोगे एफ ऑफ डैश आपके सामने आएगा भाई, एच से एच तो गया, तो यहाँ पे आएगा माइनस का सेवन अपॉन में एक्स माइनस का होल स्क्वायर, ये आपका क्या होगा आंसर होगा। ठीक है, यहाँ पे जैसे जीरो रखोगे एक्स माइनस टू, यहाँ पे एक्स माइनस टू, नीचे बचेगा होल स्क्वायर, ऊपर माइ एच से एच कैंसिल आउट हो गया, माइनस का सेवन एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर आ गया। तो ये अपने पास है नाइनटीन नंबर का एक्स, नाइनटीन नंबर का क्या था अपना एग्जाम्पल था, जिसमें फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होता है। अब इसके सेकंड पार्ट में चलते हैं भाई।
सेकंड पार्ट है एक्स प्लस का ए। ये कितना सिंपल क्वेश्चन है भाई। यहाँ से देखिएगा कि y क्या दिया हुआ है, एफ ऑफ एक्स प्लस का वन, जिसको फर्स्ट प्रिंसिपल से करना है। तो हमें पता है कि एफ ऑफ डैश क्या होता है भाई, एफ ऑफ एक्स प्लस का यहाँ से limit h tending to zero है और यहाँ से फंक्शन x प्लस का h है माइनस का एफ ऑफ एक्स है अपॉन में h है, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ से देखिएगा कि आप क्या करोगे कि limit h tending to zero है और यहाँ से फंक्शन में x प्लस का h पुट करो, यहाँ पे फंक्शन में h प्लस ये पुट करो और यहाँ से x प्लस फंक्शन में ये पुट कर दो, नीचे h आ गया। देखो कुछ भी नहीं करे, फंक्शन में वैल्यू पुट करना सीख रहे हैं यहाँ तक तो। अब यहाँ से क्या करने वाले हम, इनका क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे और सोल्व करेंगे। पहली बात यदि आप करना चाहो तो x, x से x तो वैसे कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। यहाँ से देखोगे तो x से x तो वैसे कैंसिल आउट हो गया, तो Limit h टेंडिंग टू ये तो जीरो आया और यहाँ से क्या आएगा x प्लस एच का होल स्क्वायर प्लस का वन कर दो, नीचे क्या कर दो x प्लस का x प्लस का h कर दो और माइनस क्या कर दो ऊपर, तो यहाँ से हो गया एक्स स्क्वायर और प्लस का वन और नीचे कर दो एक्स स्क्वायर, नीचे कर दो एक्स ओनली और अपॉन में कितना इन सब के एच है। अब इनको एलसीएम ले लो भाई, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तो कैलकुलेशन हो रही है, बस अंदर ही अंदर लड़ाइयाँ चल रही हैं, बस उनको लड़ाई लड़ाइयों को करना है अपने को। यहाँ से बाहर आ गया एक्स और अंदर देखिएगा कि अंदर देखिएगा कि क्या आएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे अंदर होल स्क्वायर को खोल भी दीजिएगा, टू एक्स एच और प्लस का वन और माइनस, ठीक है जी, यहाँ पे। और यहाँ से क्या आने वाला है भाई एक्स स्क्वायर प्लस का वन और यहाँ से एक्स स्क्वायर प्लस का एच, एलसीएम लेके उसको सोल्व कर लिया भाई। देखो मैंने डायरेक्ट एलसीएम कर दिया, आई होप इतना तो आपको आता होगा, ये तो मैं मान के चल रहा हूँ भाई, एलसीएम भी मेरे को नहीं सिखाने पड़ेंगे। यहाँ से देखिएगा कि ये एलसीएम आया और ये एच इनके सब में मल्टीपल में था, तो यहाँ से एक्स में गया तो ये एक्स यहाँ पे मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ पे एक्स स्क्वायर था तो यहाँ पे एक्स प्लस एच मल्टीप्लाई हो गया, और यहाँ से limit h tending to zero है, ठीक है। अब देखिएगा कि यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, अंदर इसको मल्टीप्लाई कराओ एक्स क्यूब और यहाँ से एक्स स्क्वायर एच आया, यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर एच आया, ठीक है। और अंदर देखिएगा कि एक्स आया और माइनस एक्स स्क्वायर, अब देखिए मैं इसको इधर ही मल्टीप्लाई करके बता रहा हूँ कि यहाँ पे आएगा एक्स क्यूब और यहाँ से x h, x square h है यहाँ पे, और यहाँ पे आएगा एक्स और प्लस का एच ये। अब इसको यहाँ पे डायरेक्ट एक्स क्यूब करो, माइनस एक्स स्क्वायर करो और यहाँ पे माइनस का एक्स करो, माइनस का एच करो यहाँ से, और नीचे देखिएगा कि एक्स और एक्स प्लस का एच और ये एच, ठीक है यहाँ पे। और गर्मी बहुत है भाई, यहाँ से एक्स और यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको एक्स स्क्वायर भी आपको कहीं ना कहीं मिलेगा, एक्स से एक्स गया ये मिला, और कहीं ना कहीं आपको क्या मिल रहा है कि limit h tending to zero है, है ना। और यहाँ से देखिए माइनस देखिएगा ये प्लस है तो ये बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस का, ठीक है, ये वन गया इसमें से, और यहाँ पे क्या आएगा भाई एक्स प्लस का एच स्क्वायर ये बचा, और यहाँ पे आएगा माइनस का एच, नीचे क्या बचेगा आपके लिए एक्स और एक्स प्लस का एच और ये एच, ठीक है। अब इसको और आगे सोल्व करते हैं भाई, यहाँ पे एफ ऑफ डैश एक्स है और यहाँ से limit h tending to zero है, और यहाँ से क्या आएगा आपको एच कॉमन ले लीजिएगा तो एक्स स्क्वायर और क्या बचेगा एक्स प्लस का एच और माइनस का वन, नीचे क्या आएगा एच और एक्स प्लस का एच और एक्स और कुछ नहीं है। यहाँ से एच से एच कैंसिल करो, Limit ऑपरेट करो और यहाँ से आएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ पे एक्स डॉट जीरो माइनस का वन अपॉन में यहाँ से आएगा एक्स प्लस का जीरो और ये आएगा एक्स, और यहाँ से एक्स स्क्वायर यहाँ पे माइनस का वन और अपॉन में क्या आएगा एक्स स्क्वायर, ये क्या आएगा एक्स स्क्वायर अपॉन में एक्स स्क्वायर, और ये अपने पास क्या होंगे आंसर होंगे। तो यहाँ से देखिएगा कि कितना आएगा वन और वन अपॉन में एक्स स्क्वायर, राइट आंसर है। यहाँ पे इसको और लिख सकते हो वन और माइनस एक्स स्क्वायर, ये अपने क्या है राइट आंसर है। तो यहाँ से बी होता है कंप्लीट। आगे चलते हैं अपना क्या है, अब इसमें देखिएगा कि क्या बोला बाय द फर्स्ट प्रिंसिपल इसने बोल दिया है, है ना यहाँ पे, तो उसी से करते हैं, चलिए देखते हैं। अब देखिएगा कि अपने ट्वेंटी टू नंबर के क्वेश्चन में फर्स्ट पार्ट देखते हैं, बाय द फर्स्ट प्रिंसिपल है, ठीक है। तो यहाँ से क्या करेंगे वही बाय बेसिक डेफिनेशन, ठीक है, बाय बेसिक डेफिनेशन। तो इसमें क्या करते हैं भाई कि यहाँ से तो basic definition f of dash x क्या करते हैं भाई यहाँ पे कि वही भाई Limit लगाते हैं, limit h tending to zero है यहाँ तक, ठीक है। फंक्शन देखिएगा कि क्या आने वाला है, एफ ऑफ एक्स प्लस का एच माइनस का एफ ऑफ एक्स अपॉन में एच, ठीक है। और यहाँ से फंक्शन अपने को गवर्नमेंट ने जो दिया ना वो हमें पकड़ना भाई, साइन है, साइन में एक्स एक्स प्लस का एच करते हैं और यहाँ पे करते हैं कोस एक्स प्लस का एच, फंक्शन में पुट कराते हैं भाई, फंक्शन में पुट कराते हैं कोस एक्स माइनस का क्या करते हैं साइन एक्स करते हैं और नीचे क्या आएगा एच आएगा, ठीक है। ये अपने पास फंक्शन है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर, आगे पीछे होने पे भी कोई दिक्कत नहीं क्योंकि दोनों प्लस में है इसलिए। अब यहाँ से हमें एक फॉर्मूला तो पता है कोस और साइन में, वो यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्या फॉर्मूला है भाई, limit h tending to zero है, यहाँ से फॉर्मूला हम जानते हैं कि कोस एक्स और साइन एक्स कोस एच और यहाँ से प्लस और क्या करेंगे कि कोस एक्स और साइन एच करेंगे प्लस यहाँ से, अब यहाँ पे करेंगे तो कोस एक्स है और यहाँ से कोस एच है माइनस यहाँ से साइन एक्स है और साइन एच है, ये क्लियर है आपको। और आगे देखिएगा कि क्या आने वाला है, कोस और माइनस का साइन एक्स और नीचे एच, यहाँ तक क्लियर है। अब जहाँ जहाँ पे आपको ज़रूरत है वहाँ पे कोस को कॉमन लीजिएगा और साइन को कॉमन लीजिएगा, ठीक है। तो पहले वाले पार्ट में आते हैं यहाँ पे, यहाँ से इस वाले पार्ट को उठाओ और इस वाले पार्ट को उठाओ। यहाँ से देखिएगा कि साइन क्या आएगा कि कोस एच माइनस का वन अपॉन में, देखिए क्या मैं आपके लिए यहाँ पे Limit भी पहले पहले सेपरेट करता जा रहा हूँ कि थोड़ा आसानी रहे अपनी जो मुश्किलें हैं ना, क्योंकि ये डिवाइड में है तो इनके सबके नीचे तो आ जा सकता है, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब मैं यहाँ से थोड़ा सा डायरेक्ट चल रहा हूँ आपके लिए, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। यहाँ से देखिए कोस एक्स को पकड़ो और यहाँ पे भी आप कोस एक्स को ही पकड़ो, ठीक है। पकड़ लिया ना यहाँ पे, हाँ पकड़ लिया जी। तो यहाँ से पकड़े तो यहाँ पे यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे भी देखिएगा कि कोस एक्स को कॉमन लो, कोस एक्स को कॉमन लेते ही आपके लिए यहाँ पे बचेगा कोस एक्स माइनस का वन अपॉन में एच और ये तो limit h tending to zero है और यहाँ से जैसे आप कोस एक्स को कॉमन लोगे तो यहाँ पे क्या बचने वाला है, यहाँ पे बचने वाला है आपका कोस एच माइनस का वन अपॉन में एच। अब नेक्स्ट वन, अब नेक्स्ट वन में आपके पास देखिएगा एक जगह तो क्या है भाई, limit h tending to zero है जहाँ पे कोस एक्स है और यहाँ पे क्या है साइन एच है और ये एच है, यहाँ तक क्लियर है। प्लस आगे देखिएगा, आगे देखिएगा हमने कौन सा काम में लिया है भाई, ये अभी इसको छोड़ा ना, हाँ ये वाला लीजिएगा, माइनस साइन एक्स और साइन, यहाँ से पहले एक मिस्टेक, पहले यहाँ पे limit, limit h tending to zero है और साइन एक्स साइन एच है और ये एच है, यहाँ का माइनस पहले हमने बाहर ले लिया, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए भाई इसमें तो यहाँ पे तो Limit काम करेगी नहीं अपनी, Limit करती है काम एच पे, तो यहाँ से Limit को शिफ्ट कराओ और यहाँ पे लाओ कोस एच माइनस का ये, और ये देखिएगा कि यहाँ से यहाँ पे भी limit h tending to zero है और यहाँ से कोस एच और ये एच। अब यहाँ पे भी काम नहीं करती भाई, कोस एक्स और Limit कहाँ पे काम करेगी भाई, साइन एच और साइन एच, ठीक है ये। और आगे देखिएगा कि Limit कहाँ पे काम करेगी, कहीं पे एक्स पे तो काम करती नहीं है, वो तो एच पे काम करती है भाई, तो एच के ऊपर इसको लगा दो और ये एच। अब आपके सामने आंसर तैयार है इसके, कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिएगा। अब यहाँ से कि एफ ऑफ डैश, पहले Limit देखिएगा कि साइन एक्स ये डॉट जीरो और प्लस कोस ये जीरो और यहाँ पे ये और माइनस यहाँ पे क्या आएगा भाई, ये तो कोस बचा और इसमें मल्टीपल में वन माइनस यहाँ पे क्या बचा साइन एक्स और यहाँ पे वन, और यहाँ से देखिएगा कि एफ ऑफ डैश एक्स बराबर क्या आने वाला है, कोस एक्स माइनस का साइन एक्स, और ये यहाँ पे क्या आने वाला है आंसर, ठीक है जी। ये अपने पास होगा फर्स्ट प्रिंसिपल ए कंप्लीट, ठीक है। इसका बी पार्ट करो, का प्रो बी पार्ट करते हैं भाई, है ना। यहाँ पे देखिए यही सेम टू सेम क्वेश्चन ही चलने वाले, कुछ दिक्कत ही नहीं होगी। देखिए कैसे करते हैं भाई, डी अपने को पता है भाई फर्स्ट प्रिंसिपल से तो हमें करना है, तो बाई बेसिक डेफिनेशन, ठीक है भाई, बेसिक डेफिनेशन करते हैं। तो यहाँ से क्या आएगा भाई, एफ ऑफ डैश एक्स है वो क्या आता है अपना limit h tending to zero है, और यहाँ से एफ ऑफ एक्स है माइनस एफ ऑफ एक्स नीचे एच है। यहाँ तक क्लियर है। अब फंक्शन अपने को जो दिया है सरकार ने वही तो लेंगे भाई, कुछ अलग तो ले नहीं सकते। तो जहाँ पे एक्स है वहाँ पे एक्स प्लस का एच बिठा देंगे और माइनस का क्या कर देंगे, साइन एक्स कर देंगे, नीचे एच आ जाएगा। यहाँ तक क्लियर आपको। यदि आपको देखिएगा कि यहाँ साइन एक्स प्लस एच का कुछ फॉर्मूला पता है तो यहाँ से कुछ उसको क्या है सच्चाइयाँ आप उगला सकते हो। सच्चाई क्या अभी बताएगा भाई यहाँ पे कि limit h tending to zero है और यहाँ से एक्स प्लस का साइन एच है, और इसमें देखिएगा कि क्या कर सकते हो, sine x cos x plus यहाँ पे क्या आने वाला है कि कोस एक्स और साइन एच यह है, ठीक है यहाँ से, और माइनस का कोस एक्स और नीचे एच, ठीक है यहाँ पे। अब आप क्या कर सकते हो यहाँ से कि limit h tending to zero है। अब आपके लिए क्या ऑप्शन बचते हैं यहाँ पे ज़िंदगी में, तो ऑप्शन तो बहुत सारे बचे हैं, देखते हैं क्या क्या है। पहले तो एक्स को मल्टीप्लाई करा दो, इससे अंदर मल्टीप्लाई कराओ पूरे से, ठीक है, अंदर मल्टीप्लाई करा दो भाई। अंदर मल्टीप्लाई कराओगे तो क्या आएगा कि x sine x cos h, यहाँ तक क्लियर है। फिर इसके अंदर ले आओ एक्स को, x cos x sine h, यहाँ तक क्लियर है आपको। अब देखिए आगे चलते हैं, यहाँ से एच, एच तो कुछ नहीं है यहाँ पे, साइन, और यहाँ से कोस एच ऐसा का ऐसा करो, और यहाँ से कीजिएगा कि कोस एच कोस एक्स और साइन एच ऐसा का ऐसा, और यहाँ पे माइनस का साइन एक्स। कुछ इंपॉर्टेंट सी चीज़ें हैं, अभी आपको दिखेंगी नहीं लेकिन थोड़ी देर बाद में दिखना स्टार्ट हो जाएगी। देखिएगा कि क्या है वो चीज़ कि एक तो अपने पास देखिएगा कि क्या क्या आप एक्स साइन एक्स कहाँ से कॉमन ले सकते हो क्या, ये देख लीजिएगा आप तो। हाँ भाई पहले वाले में ये काम हो रहा है कि साइन एक्स ये, और ये देखिएगा कि कोस एच माइनस का वन और अपॉन में एच। अब की बार में देखिएगा लास्ट टाइम मैंने एक स्टेप पीछे Limit लगाई थी, अब की बार एक स्टेप आगे लगाऊंगा, ठीक है। अब की बार देखिए जहाँ पे एच है वहीं पे Limit लगा दूंगा डायरेक्ट ही, ये काम करूंगा, कोई स्टेप तो बचे ना अपनी, एक वन माइनस नीचे एच, ठीक है, यहाँ तक। अब चलते हैं आगे। अब यहाँ पे देखिएगा कि एक्स कोस एक्स। अब यहाँ से Limit एच जीरो और यहाँ से क्या करता हूँ साइन एच अपॉन में एच। इतना तो आपका लेवल है भाई, इस एच को इधर डिवाइड करा दो, इधर सभी में डिवाइड करा दिया अपनों ने, ठीक है। और यहाँ से क्या करूँगा कि यहाँ पे limit h tending to zero, यहाँ पे मिक्सअप में बैठे हुए हैं सभी लोग, और कोस एक्स है, कोस एक्स है, यहाँ से साइन एक्स है और कोस एच है, और यहाँ पे कोस एक्स है, और यहाँ से देखिएगा कि साइन एच है, ठीक है। यहाँ से अब देखते हैं तो सारे एच को अपने अलग अलग स्प्लिट कर दिया। अब देखिएगा कि डेरिवेटिव यहाँ से कोस एक्स साइन एक्स, इसकी Limit होती है जीरो, पता है हमें, ठीक है। आगे देखिएगा यहाँ से आता है कोस एक्स और यहाँ से एच और यहाँ पे एक्स, और इसकी Limit का हमें पता है ये होती है वन, ठीक है यहाँ पे। और आगे देखिएगा कि आगे ये तो कट गया, अब अंदर Limit को भेजो कि साइन एक्स के ऊपर तो Limit होने वाली नहीं है ऑपरेट, और Limit आएगी तो वो आएगी किसके ऊपर, h tending to cos h. और आगे देखिएगा कि कोस एक्स पे तो Limit होने वाली नहीं है, और Limit एच टेंडिंग टू किसके ऊपर होने वाली है, साइन एच पे, ठीक है। और यहाँ से देखिएगा कि क्या क्या आपके लिए क्या सच्चाई, देखिए सच्चाई देखो फॉर्मूला जैसे लगा सब सच्चाइयाँ बाहर आ गई इसकी, ये बात है भाई, सच्चाइयों के लिए कुछ एविडेंस चाहिए है ना कोर्ट में, तो वही बात है। यहाँ से क्या आने वाला है, x cos x, x cos x, और यहाँ पे देखिएगा कि ये तो क्या हो जाएगा वन, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का sine x dot one plus, और यहाँ से ये देखिएगा कि ये एच है यहाँ पे तो ये जीरो आ जाएगा, और यहाँ पे देखिएगा कि कोस एक्स डॉट जीरो। अब यार इसको कुछ लिखने का कोई मतलब तो है नहीं, सीधा जीरो हो रहा है, इसलिए मैं यहाँ से हटा देता हूँ और ये अपने पास आंसर आ जाते हैं, ये इसके आंसर है। तो आप डैश यहाँ पे कंप्लीट है भाई। सेकंड में चलते हैं भाई। अब देखो ये डायरेक्ट फॉर्मूले हैं, अब की बार अब की बार डायरेक्ट है, कुछ दिक्कत ही नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा कि क्या है कि एफ ऑफ डैश, अब इसको क्या लिख सकते हो भाई, थोड़ा सा टिग्नोमेट्री आपको याद है ना, तो क्या कर सकते हो आप, ठीक है ना, थोड़ा टिग्नोमेट्री याद कर लो भाई, थोड़ा सा, ये कुछ ना कुछ ऐसा लिख सकते हो क्या आप, लिख सकते हैं ना। तो यहाँ से डायरेक्ट डेरिवेटिव डालो, और यहाँ से d x two sine x और कोस एक्स। क्लियर है यहाँ पे आपको। और यहाँ से क्या आएगा कि टू तो बाहर कर दो, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्विस देंगे। कौन सा है, यू डॉट वी का फॉर्म है ना भाई, कौन सा फॉर्म है, मल्टीपल प्रोडक्ट रूल लगेगा ना, यू डॉट वी का फॉर्म है, यू डॉट वी का फॉर्म है। तो क्या करने वाले हैं यहाँ से, तो पहले तो आप देखिएगा कि वी, तो ये तो फॉर्मूला आपको लिखना है भाई घर से, ठीक है, मैंने पीछे भी करवा दिया है, यानी जब भी मैंने स्टार्ट किया था लेक्चर वहाँ पे मैंने करवा दिया है। तो अब की बार क्या करने वाले हैं हम, तो भाई यहाँ पे पहले तो यू को बाहर कर दो, कोस और ये स्केलर तो बाहर ही रहेगा, स्केलर की तो कोई इज्जत ही नहीं है साली, ठीक है। और आगे देखिएगा प्लस, और यहाँ पे टू और बाहर किसको कर दो, साइन को। अब की बार साइन की इज्जत नहीं करेंगे, और कोस एक्स। अब सीधा क्या करेंगे भाई, ठोको यहाँ पे, ठोको सब, यहाँ पे कोस और यहाँ पे माइनस, यहाँ तो माइनस तो आएगा नहीं ना, यहाँ पे आएगा कोस एक्स प्लस का टू साइन एक्स और यहाँ पे क्या आएगा माइनस का साइन एक्स। क्लियर है यहाँ पे। और यहाँ से क्या आएगा two cos square x minus का टू और साइन स्क्वायर एक्स। यहाँ तक क्लियर है। थोड़ा सा और आपको मेमोरी यदि तेज है ना तो यहाँ से आप लिख सकते हो कोस स्क्वायर एक्स माइनस का साइन स्क्वायर एक्स, और इसको क्या लिख सकते हो, कोस टू एक्स भी लिख सकते हो। ये आपका आंसर है, है ना। ये तो ये बात आपको आनी चाहिए, ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में। देखिए कोट एक्स, दुनिया वाले जब कोट एक्स को क्या लिख सकते हैं, यदि आपको पता है जब भी उन इसको काम निकलवाना होता है दुनिया को तो थोड़ा प्यार से बोलते हैं, और प्यार से क्या बोलते हैं भैया, y इक्वल टू कोट भैया, आपको हम ऐसा भी लिख सकते हैं ना, कोट भैया प्यार में क्या हो जाता है थोड़े से फिसल जाते हैं तो बोलते हैं हाँ भैया ऐसे लिख सकते हो आप। तो लिखते ही हमको तो पता चल गया कि भाई ये तो कौन सी फॉर्म आ गई, y equal to u by form आ गई। और इतने में हमने इसके क्या है थोड़े से क्या कर लिए, जितनी इसने छूट दी ना हम इसके फ़ायदा उठाने लगे फिर। तो यहाँ से क्या फ़ायदा उठाए कि डी वाई अपॉन में डी एक्स है, और यहाँ से पहले हम क्या करते थे वो यू वाला है फॉर्म है, तो यहाँ से u u by v, clear है यहाँ पे। अब जैसे ही आपको यहाँ से जैसे हिंट मिला तो आप इसका डेरिवेटिव का फॉर्म तो आप लिख ही दोगे, ये तो मेरे को पक्का विश्वास हो गया आप पे, ठीक है। तो देखिएगा आगे चलिएगा तो यहाँ से यू, तो पहले देखिएगा कि साइन को आप बाहर फेंको और किसका कर दो भाई, कोस का कर दो, और माइनस, और यहाँ से क्या कर दो कोस और डेरिवेटिव और यहाँ से ये यहाँ तक क्लियर है। अब देखिएगा कि यहाँ से साइन एक्स और डेरिवेटिव कोस का क्या होता है, साइन एक्स, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अब डायरेक्ट मेथड से कर रहे हैं, नहीं तो फर्स्ट प्रिंसिपल से करते करते तो बूढ़े हो जाएंगे यहीं पे। और यहाँ से क्या आएगा, कोस एक्स, नीचे कोस, नीचे क्या आएगा भाई, साइन एक्स स्क्वायर। और क्या लिख सकते हो, इसको माइनस लिख सकते हो साइन स्क्वायर एक्स, और इसको लिख सकते हो कोस स्क्वायर एक्स। नीचे क्या आएगा, यहाँ से आएगा साइन एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा, ऊपर तो बन गया वन, ये तो सबको भी सबको पता है। अब हम सबको यह टेंथ में भी पढ़ के आए हैं, ट्रिग्नोमेट्री में, फिर यहाँ से पढ़ लिए। एनसीईआरटी बहुत मेहरबान है आपके पास। और इसको क्या लिख दोगे भाई, साइन के अपोजिट को क्या लिखते हो भाई, दुनिया वाले क्या लिखते हैं, उसको कोसेक स्क्वायर बना के देखते हैं। और ठीक है, ये माइनस, ये कोसेक स्क्वायर, ये इसका डेरिवेटिव। यहाँ तक कंप्लीट है सबको, ठीक है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट वाले में क्या है, ये अपने पास है finding the derivative, direct direct finding करने अपने को, और कुछ भी नहीं करना। कौन सा फॉर्म है भाई, भाई you by we form है, दुनिया वाले जानते हैं इसको you by we form बोलते हैं। पहले तो यही हमको पता ही नहीं है कि होता क्या है अपो, यानी कि हमको ये पता नहीं है कि भाई डिवाइड में कुछ डिफ्रेंशिएशन भी होता है कि हमें तो you by we form पता है, ठीक है। अब यहाँ से आपको पता है भाई कि डी वाई अपॉन में क्या करने वाले हो आप, यहाँ से you upon में वी करने वाले हो। क्लियर है यहाँ पे बातें। जैसे आप ये करोगे तो आपके लिए यहाँ पे ये तो खुल ही जाएंगे, और यू आप लिख लेना भाई घर से, और वी भी आप लिख लेना। अब यहाँ से मैं कर रहा हूँ क्या, आगे की प्रोसेस स्टार्ट। तो पहले देखिएगा कि साइन एक्स को तो बाहर फेंक दूंगा भाई, तू बाहर ही रह, तेरी सर्विस है ही नहीं, तू कहाँ बीच में आ रहा है, लाइन में पहले क्यों आ रहा है। और इसको बाहर फेंका और यहाँ पे एक्स की पावर फाइव को किया, और यहाँ से कोस एक्स को किया और माइनस किया, ठीक है, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग चला मैं। और यहाँ से एक्स की पावर फाइव है, और यहाँ से कोस एक्स है, और यहाँ पे डेरिवेटिव है। डेरिवेटिव में भाई नीचे वाला साइन एक्स है। अब नीचे देखिएगा कि साइन एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे। तो यहाँ से मैं आपको कुछ साइन एक्स, ठीक है। और यहाँ से अंदर देखो, इसको थोड़ा अंदर की सैर कराओ, एक्स की पावर फाइव का डेरिवेटिव कराओ और डी एक्स, इधर कोस एक्स की डेरिवेटिव कराओ, ठीक है। और यहाँ तो एक्स की पावर फाइव है और कोस एक्स है और डेरिवेटिव करा दो भाई साइन एक्स के साथ, सभी का साथ में डेरिवेटिव करते हैं, ये चीज़ें हैं। और नीचे आपके पास पता है क्या है, साइन एक्स का होल स्क्वायर, पता है आपको सबको जी। तो चलिएगा आगे चलते हैं और यहाँ से साइन साइन एक्स का ऐसा का ऐसा फाइव आगे आ जाएगा, एक्स की पावर फोर बन जाएगा और यहाँ पे माइनस, तो माइनस का साइन आएगा और माइनस का साइन एक्स, ठीक है, और होल ब्रैकेट, और यहाँ पे आएगा कोस एक्स की पावर कोस एक्स, और यहाँ से क्या आएगा और कोस एक्स ये, और यहाँ पे ये, यहाँ पे देखिएगा, अब देखिएगा कि डी वाई अपॉन में डी एक्स क्या है, डेरिवेटिव हमने कर दिया, अब इसको सोल्व आउट करेंगे तो यहाँ से साइन एक्स अंदर क्या बचा फोर एक्स की पावर फाइव प्लस का साइन एक्स, ठीक है, ये साइन एक्स, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं और यहाँ पे माइनस एक्स की पावर फाइव और यहाँ से कोस एक्स बचा और यहाँ से कोस एक्स नीचे कितना आएगा साइन एक्स स्क्वायर। और क्या कर सकते हो, अंदर कुछ मल्टीप्लिकेशन कर सकते हो क्या, मल्टीप्लिकेशन तो लंबा जाएगा इसका, छोड़ दीजिएगा और यहीं पे इसको एंड कर दो भाई। तो फिर यहीं पे कुछ अच्छा करते हैं इसके साथ, यहाँ पे ही करते हैं इसका एंड, एक्स की पावर माइनस का कोस एक्स, ठीक है। और यहाँ से क्या करने वाले हैं, साइन का डेरिवेटिव होता था कोस एक्स और ये अपने पास देखिएगा कि क्या है साइन एक्स का होल स्क्वायर, यही अपने पास क्या है इसका आंसर है, ठीक है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड में, फाइनल ये है एक्स स्क्वायर प्लस का कोस एक्स अपॉन में टेन एक्स, ठीक है। ये सारे आते हैं आपको, बस मेरे को तो फॉर्मेलिटी यहाँ पे पूरी करनी भाई, आपको कोई भी बंदा है उसको भी आने चाहिए भाई, ठीक है। कुछ दिक्कत हो आंसर मैच कर लें, इसलिए क्यों मिस्टेक हो सकती है, मैथमेटिक्स है ना, every one man is not completed, ठीक है।
यहाँ से देखिएगा कि यहाँ पे अपने को u by form v का पता है भाई, और इसका डेरिवेटिव का फॉर्म का पता है, और ये अपने पास कौन सी है, u by we वाली फॉर्म है, और यहाँ से इसका डेरिवेटिव आपको लिखना आता है, फॉर्मूला आपको पता है, बस लिखो u और v की फॉर्म वैल्यू आपको लिखनी है भाई, यहाँ पे u क्या है और v क्या है, ठीक है। अब देखिएगा कि पहले हम बोलते हैं भाई u का करेंगे, v क्या आ रहा है बीच में आ रहा है, इसको बाहर कर दो भाई, ठीक है, v को बाहर कर दो तो v, तो टेन एक्स को बाहर कर दो, डी एक्स और इसका कर दो क्या, x प्लस का कोस एक्स माइनस क्या कर दो, x प्लस का कोस एक्स को बाहर भगा दो, और यहाँ से कर दो क्या, टेन एक्स, और नीचे क्या है आपका टेन स्क्वायर एक्स। ये सारे आपको डेरिवेटिव्स आपको आते हैं भाई, टेन एक्स और अंदर एक बार सैर करा दो डेरिवेटिव को अंदर की, ठीक है, और इधर क्या है एक्स प्लस का कोस एक्स है और इधर डेरिवेटिव है किसका, टेन एक्स का। क्लियर है यहाँ पे। अब देखिएगा कि क्या करने वाले हैं हम, टेन एक्स है और यहाँ पे वन है प्लस यहाँ पे माइनस, देखो साइन आ जाएगा यहाँ से, और क्या है डेरिवेटिव आ गया, एक्स आ गया यहाँ से डेरिवेटिव, और इसको यहाँ पे ओपन क्लोज करो भाई, मैटर क्लोज, तो ये और एक्स आ गया, ठीक है, एक्स प्लस का कोस एक्स, और यहाँ से और अपॉन में टेन स्क्वायर एक्स, यहाँ से अपॉन में टेन स्क्वायर एक्स आता है भाई, ठीक है जी। अब डेरिवेटिव है तो थोड़ा सा सुंदर तरीके से लिखने की कोशिश करते हैं भाई, डी वाई अपॉन में डी एक्स है, और क्या कर सकते हो यहाँ से, तो अंदर मल्टीप्लाई करा दो टेन एक्स और टेन एक्स तो साइन स्क्वायर कोस एक्स कर सकते हो, कुछ भी नहीं आएगा इतना कुछ इजी फंडा तो आने वाला नहीं है, डायरेक्ट ही कर दो। कोस एक्स यहाँ से वन माइनस का ये है और माइनस एक्स कोस एक्स, और यहाँ से अपने पास जो सेक आया था वो आ गया, और नीचे टेन स्क्वायर, और यही अपने पास क्या है आंसर है। तो यहाँ पे अपने होते हैं सारे जो एक्सरसाइज यानी जो मिसलिनियस के एग्जांपल्स हैं वो कंप्लीट। तो thank you so much watching this video. जो अपना नेक्स्ट जो लेक्चर आएगा उसमें हम करेंगे एक्सरसाइज क्वेश्चंस और फिर इसके बाद में अपनी एक्सरसाइज हो जाएगी and. Thank you so much watching this video. Like and subscribe for more.